हलो फ्यूश्य चार्टर अकाउंटेंट्स आज जो हम चैप्टर रिवाइस करने जा रहे देडिस बाइबक ऑफ शेयर और शेयर पिदिफरेंशल राइट्स जैसे कि आप इस स्क्रीन पे देख रहे हैं इस चैप्टर का नाम है बाइबक ऑफ शेयर तो वह एक अलग कंसेप् कि डिफरेंशल राइट्स एक अलग कंसेप्ट है सो दोनों ही हम लोग अच्छे से समझेगे आपने अगर पहले बहुत अच्छे से कंसेप्ट आपको नहीं भी समझाओगा लेकिन आप एक बार यह चाप्टर वीडियो देखें ता सारी की सारी चीज़े आपको समझ में आ हो जाए तो हमलोग पहले रिविशं शणुरू करते हमारे बाइबाइबएट उप शेयर तो फिसके बाद हम शेयशaa दिफिरेंशेल राइच राइच दिक वाट इस भाईग जयूक confess के कॉई और चीज़ रिडेमशन और चीज़ एह रिडेमशन और प्रफ्रेटेश के बारे में बात करें मैं जब के थो buyback of shares मतलब कौन से shares के बारे बात करें हम लोग बात कर रहे equity shares के बारे में बात करें तो buyback का मतलब क्या था buyback का Мतलब reversal of equity shares जो shares आपने means purchase of its own equity share हम खुद के इक वीडिशे के ख्रीदे रहे उसको कैंसल करने तो यह रही मेरी balance sheet, This balance sheet में equity share 을 है, preference share से loan है credit अरे, तो मैं किस के cancellation की बात कर रहो am me equity shares के cancellation की बात करूँ इस chapter में preference share की cancellation की बात नहीं कर रहे हो दूसरी चीज़ is Redemption or preference share, or redeemable preferences you know कि इंडिविवे में इसको within 20 ङस हमको redeem करना होता है हम लोग Route relationship की बात नहीं करें हम लोग किसके बारे में बात करहें हम ल Çünkü पर शेर, you know, accounting center 20, जो कि हम लोग की revision series में आगे cover भी करेगे, तो earning per share, EPS जो होता हो, आपका बढ़ता है buyback करने, समझा नहीं कैसे, buyback करने से EPS बढ़ता है, मैंने कहा कि 50,000 shares थे, कितने shares थे, 50,000 shares थे, 50,000 shares में थे, मैंने 10,000 shares को buyback किया, तो 50,000 shares थे, और 10,000 shares को मैंने buyback किया, तो कितने shares हो गया, मेरे buyback के बाद 40,000, तो मैंने कहा कि पहले profit था 2,00,000 रुपए, number of shares थे, 50,000 रुपए, तो कितना हो गया, 4 रुपीज, कितना हो गया, EPS 4, profit divided by number of shares, अब देखेंगे, S20 में profit, which is attributable to equity shareholder, divided by number of shares, weighted average number of shares, महा पर आपन 2,00,000 divided by 50,000, यह कितना हो गया, तो आपका EPS 4 रुपए, अब आपने पहले नहीं, 50,000 में से 10,000 shares buyback कर लिए, तो 10,000 shares मैंने buyback कर रहा, तो मेरे shares कितने हो गया, 50 में से 10 buyback कर तो 40,000 हो गया, तो 2,00,000 रुपए मेरा profit और यह 40,000 shares हो गया, तो 2,00,000 divided by 5 कर तो EPS कितना हो गय तो EPS जो मेरा पहले 4 था, वो बढ़के अब कितना हो गया, 5 हो गया, EPS जो पहले 4 रुपए था, वो बढ़के 5 हो गया, तो यह भी एक reason होता है buyback करने का, कि हमारा EPS बढ़े, market में उसकी value बढ़ती, EPS बढ़ने से share की, तो उससे हमारी company को benefit हो, दूसरा क्या reason होता है, increase promoters holding, अब promoters जो होते company के उनके holding भी बढ़ती है, buyback करने से, चलो उसको भी example लेते और समझते, मैंने कहा कि यह हमारी company की balance sheet है, equity share capital 10 है, preference share capital 5 है, और हमारे पस loan कितना है, 5 है, loan कितना है, 5, तो मैंने कहा equity share capital 10 है, preference share capital 5 और loan है, 5 तो total 20 और यह asset 20, अब यह जो 10 आपका equity share capital इसमें स promoters hold करते है, 6 और बाहर वाले hold करते है, 4 तो total सब उसे lakhs है, 6 lakhs promoter hold करते है, 4 lakhs के share कौन करते है, बाहर वाले, तो total कितने का हुआ, आपका equity share capital 10 का, तो अब यहाँ पे buyback के पहले, buyback अभी नहीं हुआ, buyback के पहले, मैं कहता हूं, कि 10 में से, 10 में से 6 promoters ने hold करा है, तो 10 में से 6 promoters ने hold करके रखा है, तो कितने प्रतीशत हमारे promoters ने hold करा है, 60%, simple सी पात है, 10 आपका equity share capital उसमें से 6 promoters ने hold करके रखा है, तो कितना hold करके रखा है, 60%, अब मैंने कहा कि हम लोग ने buyback करें, तो buyback बाहर वाले जो थे, उनकी 4 में से, हमने 2 lakhs के share buyback करें, तो कितना हो ग कितने परसेंट, हम लोग ने hold करके 75%, तो buyback जो था आपका, जो buyback के बाद, जो promoters holding की वो बढ़ गई, 60% से बढ़के 75% होगे, तो buyback करने का एक reason ये भी होता है, कि promoters की holding बढ़ जाती है, EPS earning per share क्या होता है, बढ़ जाता है, अब उसके बाद, तीसरा reason, to support the share price and stock exchange, even the share price is less than its worth, मुझे लगता है कि market में, जो share की कीमत है, वो इसके worth से कम है, मैंने कहा, suppose example, market price मैं कहता हूँ, सपोस है 75, market price किती 75, और आपको offer आप कितने में दे रहे, उसको, 90 रूपीज में, तो market price 75, offer आप कितने में दे रहे, बच्चो, 90 रूपीज में उसको दे रहे, तो market price 75 और मैं लोगो को बोरो, लाओ-लाओ, मैं buy back करना चाह रहा हूं और मैं 90 रुपीज मिलें तो लोग तो बोलेंगे मार्च Ev 지금은 75 की करेंच शेयर की कमपनी परकेंचे अपने बाइबक करना चाह रहे रुपीस में तो वह तो बाइबक करने में अस्तानी है दूसरा मार्केट में भी मैसेज जाता है कि नहीं है जिसका वर्थ जादा है 75 की चीज़ को 90 में देते हैं मतलब इसका वर्थ जादा है तो इसकी वैल्यू बढ़ने में भी हमें मदद करती है और चौथा रिजन टू पे सर्प्लस का है अब हमने बूले यार हमारे पास बहुत कैश र यह आप नोड्स देख रहे हैं अगर आपके डाउनलोड करना है तो आपको टेलिग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया उस टेलिग्राम चैनल का आप लोग जॉइन करें वहां पे आपके सारे के सारे नोड्स की पीडिएफ महां पे मिल जाएंगी ओक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे आपके जो भी फ्रेंड्स है जिनके लिए आपको लगता है कि वीडियो बेनिफिशल हैगा आप उनको यह वीडियो जरूर शेयर करेंगे ओके अब हम लोग आते आगे बढ़ते एक कंसेप्ट है सेक्शन सिक्स्टी अभी सेक्श लोन और उसके बाद प्रेफरेंश चेयर क्यापटल प्रेफरेंश यह आपको पता होगा जब कंपनी लिक्विडेट होने जाती है तो हम लोग पहले किसको पे करते आउटसाइडर को पे करते तो अमने वह जो लोन है जो एक रेडिटर उनको अपन पहले पेकर तो उसके ब देटे में यह होता है क्योंको दो चीज़ में प्रेफरेंश लोलो को और उसके बाद इक्विडेंटी बास समझाजएगे तो आप लोग कर रहे हैं तो यह एक्विटी शेयर कापिटल है मैं बाइबैक कर रहा हूं तो मैं तो इनको पहले पैसा दे रहा हूं तो सब्सक्राइब करें तो दो तरीका में आपको सिखांगा इश्यू और देन इक्विटी बाइबक करें तो जब फ्रेश शेयर तो इस्यू करते हो अधर देन इक्विटी में बता तो क्या चीज़ हो और आउट ऑफ प्रॉफिट दोने एक्स्प्रेंट करूंगा वे लेकिन आ मैंने कहा क्या हुआ भई रो क्यूंट के आशिर हो रहें वो रोर है कि हमारे साथ गलत हुआ मैंने क्या गलत हूं मुझे बताओ तो बोले तो कल तो मभी कंपनी लिक्विटी हो इसा थे को बातरी है और औ बोलेंगे कंपनी अब हम लिक्विडेट हो गया हमको कंपनी लिक्विडेट करना है और जब पैसे देने की बारी आएंगी तो वह बोलेंगे कि नहीं हमारे पास पैसा हमारे पास पैसा नहीं है तो हमारे पास पैसा नहीं है तो बोल सकते ना तो फिर हमको सबसे पहले पैसा पैसा देना चाहिए था तो बात तो उनकी सही थी तो सड़नली वहां पे आता है सूपर मैन और हो कहता है कि section 68 हुँ मैं मेरा नाम है section 68 और मैं आपके protection के लिए आया हूँ मैं आपको बचाऊंगा कि आपके साथ कोई injustice ना हो और मैं आपको बचाऊंगा हो कहता है section 68 लेकिन section 68 है क्या उसका logic समझते कैसे section 68 protection कर रहा है उन बहार वालों की जिनसे पहले हम अभी buyback के वक्त equity को पैसा दे दे रहा है obviously equity buyback कर उनको पैसा देगे लेकिन उनका यह objection है कल तो company बंद हो गई तो आप यह ना कहना कि हमारे पास पैसा नहीं और हमसे पहले आपने equity shareholder को चाला की से दे दिए और आप buyback कर लिए और आप बोलते हो कि हमारे पास पैसा नहीं है कल त re-entry हुई किसकी superman जिसका नहा है section 68 अब section यह portion पर मैं आऊंगा भी थोड़ी दिए ओके section 68 आप से कहता क्या है उसको ध्यान से बाप मेरी बस सुनेगे section 68 कहता है कि आप दो तरीके से buyback कर सकते हो कितने तरीके से buyback कर सकते हो दो तरीके से आप buyback कर सकते हो एक तरीक है out of fresh issue of shares. मैं buyback कर सकता हूँ out of fresh issue of shares और एक है मेरा buyback कर सकता हूँ out of profit. तो मैंने का कि जब मैं buyback करने जा रहा हूँ तो मैंने का कि market में fresh issue of shares, market में को और asus ऐएगा और और फिर यहां पर मैंने यहां पर पहले शेयर जब इसव प्रेफरेंट शेयर क्या जहां से संब्द तो मैंने एंट्री पास किया bank account debit to preference share capital account केंट्री पास किया मैंने bank account debit to preference share capital market में preference शेयर ईशू किया सब दो लाख रुपे कि अब मैंने shares अपने equity share को buyback किया तो decrease in capital होता है इसके entries में आगे बताओंगा लेकिनिक single entry short में आपे बता है equity share capital account debit to bank account मतलब 2,00,00 रुपे के मैंने market में preferences issue किया face value 2,00,00 रुपे premium पे भी हो सकते आगे entries detail में बताओंगा अभी concept पे focus करना तो मैंने में आपे shares issue किया market में 2,00,00 रुपे की face value सब्सक्राइब तो मैंने entry पास किया bank account debit to preference share capital वह entry मैंने पास करा अब उसके बाद मैंने market से shares को buyback किया अपने equity share तो मेरे equity share capital कम होई we all know the decrease in capital credit तो equity share capital account debit to bank account तो एक तरीका है कि मैं market में fresh issue of shares कर रहा हूँ और अपने shares को फिर क्या कर रहा हूँ capital का replacement capital से हुँगा इसका मतलब section 68 कहता है कि आपका जो capital है बच्चो यह preference जो भी capital आपका जितने से बढ़ रहा है उतने से ही capital कम होना चाहिए मैंने कहा कि मेरा preference share capital दो लाक रुपे से बढ़ा तो मेरा share capital फिर प्रेफरेंस कोई प्रॉब्लम है share capital दो लाक से बढ़ा लेकिन मैंने यहाँ पर share capital दो लाक से कम हुआ तो यह मेरा increase in capital हुआ यह क्या हुआ बच्चो इंक्रीजिन कापिटल हुआ और यह क्या हुआ बढ़ा और दो लाक से कापिटल बढ़ा और दो लाक से कापिटल कम हुआ तो जितने से कापिटल बढ़ा उतने से कापिटल क्या हुआ बच्चो कम हुआ मेरा तो जितने से कापिटल बढ़ा उतने से कापिटल क्या हुआ य प्रेश इशू आप शेयर तो ही मानना अधर्वाइस वो सेकेंड ऑप्षिन आउट ओफ प्रॉफित तो भी एक्स्प्लेन करूगा तो यहां पर जितने से चीप लेकिन जितने से कापिटल बढ़ा उतने से कापिटल कम होना चाहिए हुआ दूसरा आप कंपनी को बहुए के चलो चलो यहां पर आप शेयर से शू करेंगे तो आप दूसरा ऑप्षिन आउट आउट और प्रॉफित पेएक मैं आता हूं लिकिन उसके पहले आप एचीज सख पैसा आप कहां से ला रहे हूं और यसकी रिस्ट्रिक्शन नहीं आपको कहते हैं आपको कहते हैं तो section 68 कहता है वो कह रहा है वो यह नहीं बोल रहा है कि आप पैसा कैसे देरो उसको तो बच्चे कई बाद गलत इंटर प्रेमियम वाले में आपको सिखा होगा पैसे से कोई मतलब नहीं पैसा आप कहां से देरे कैपिटल का रिप्लेस्मेंट कापिटल होने चाहिए वो बोलत अब out of profit का मतलब यह होता है कि वो हमसे कहता है कि जब भी आप buyback करते हो और अगर आप out of fresh shares नहीं कर रहे हो तो वो कहता है आपके free reserve जो भी आप shares buyback कर रहे हो सब्सक्राइक मैंने option बोला आपको कि पूरा का पूरा buyback आप out of fresh shares कर रहे हो तो आपको section 68 कहता है कि आप अपने जो भी आप buyback कर रहे हो उसकी जो भी face value उतने amount को अप free reserve account से उठा के एक नए account में लेकर जाओ उस account का नाम होता है CRR account तो मैंने का कि free reserve account से उठा के मैं CRR account में लेकर CRR is capital redemption reserve account तो free reserve account से उठा के मैं capital redemption reserve account में लेकि जो किस amount को जो shares buyback कर रहे हो उसकी face value ठीक है अब ऐसा मान के चलो कि आप buyback out of profit कर रहे हो इस में भी combination of both out of fresh issue of shares and out of profit उसके बारे में बात करेंगे पर बाद में थोड़ी दिर में लेकिन अभी मैं करो कि मैं कर रहा हूं out of profit तो जो भी share buyback करो उसकी face value को जितनी भी होंगी उतने को मैं free reserve account से उठा के मैं कहां पर लेकर चल जाओंगा we can a free reserve account से उठा के मैं कहां पर लेकर चल जाओंगा अब देखो यहां पर क्या बच्छों अभी अब क्या हो रहे हैं आप पिस फ्री रिजर्ब का मतलब क्या बैसे तब फ्री रिजर्फ का मतलब यह कह जाता है कि जो भी इस जो भी account का surplus balance that is free reserve लेकिन सिर्फ इसी चाप्टर में जब भी मैं free reserve word use करूगा तो आपने ख्याल रखना company's act में कहा हुआ है कि जब भी मैं इस chapter में free reserve word use किया तो that is including security premium ये बाकी chapters में मैं ऐसी बात नहीं कहूँगा नहीं तो आप कहूँगे मगर सिर्फ इस chapter में buyback के purpose के लिए free reserve including security premium section companies act ये कहता है तो मैंने कहा कि free reserve को you can utilize to transfer to CRR account the face value of equity share जो आप buyback कर रहे हो वो free reserve को utilize कर सकते हो to transfer to CRR मगर free reserve including what security premium तो इसका मतलब तर अब इसका logic क्यों था क्यों CRR account में लेकि जाते हो logic में मैं दो मिट बाद में होगा लेकिन इसका मतलब यह हो रहा है कि यह जब मैं free reserve यहां पर debit करो reserve के credit balance होते हैं आप उसको utilize कर रहे तो आपको क्या करना debit करना है तो decrease in reserve debit हो रहे तो free reserve account debit to CRR ठीक है लेकिन free reserve कौन से आप penal account को surplus balance आपके पास है balance sheet में दिखेंगा रिजर्वन सर्पलस आप उसको utilize कर सकते हैं आपके पास अगर general reserve में balance है free reserve यहां पर security premium account भी debit कर सकते हो अगर मैंने यह observe कि इंसिट्यूट ने अपने कर सकते हैं इंसिट्यूट ने अपने सजेस्टेड में एक हाथ जगह या आज तक हर question मैं जब देखता है examination का इंसिट्यूट के मट्रों करते हैं तो हमेशा institute security premium को एक ही जगा मैंने देखा एक सजेस्टम attempt मुझे ख्याल नहीं है उस attempt में उन लोगों ने security premium यहां पर जब free reserve आप रहता न यहां पर security premium भी debit कर सकते हैं इस चैप्टर में मगर institute ने उसको कब यहां पर security premium को debit करती है जब ही जब उसके पास दूसरे free reserve नहीं है जब तो हमने भी यहां पर जब CRR में transfer करेंगे हम लोग यहां पर security premium करेंगे यूटिलाइस करेंगे जब हम उसको यूटिलाइस करेंगे जब कोश्चन में कोई और रास्ता नहीं बचावा कोई और रास्ता बचावा नहीं मतलब free reserve पीनल का surplus balance general reserve में balance हमारा रखा हुआ नहीं है उसी जगह पे अपन यहां पे security premium को debit करेंगी अधरवाइस हमेशा जो नॉर्मल हमारे free reserve रहते उन्हीं को यहां पर debit करना रहेगा तो आपने entry पास करें free reserve account debit to CRR account के entry पास करें free reserve account debit free reserve account debit to CRR account हम लोग नहीं entry पास करें अब ध्यान से अब आप मेरी बास सुनेगे लिए अब करें। आपने buyback करें तो आपके capital क्या हुआ तो आपके capital हुआ कम तो इक्वीटी शेर थे क्या अब आपने objection रेस कर आप कहए नहीं नहीं सर यहां तो होगी मैंने का क्या गलत बात होगी कैसी गलत बात हुई समझाओ मुझे आप कहने लगे सर यह हम को समझ मा रहा है यहां पर यह capital आपने इक्विडिशर capital को debit करें तो decrease in capital हुआ एक इदम सही बात है कि decrease in capital हुआ है लेकिन सरीक objection आपने कहते हैं कि capital का replacement capital होना चाहिए तो मैंने कहा ज़रूर था कि capital का replacement capital होना चाहिए लेकिन यहाँ पर तो नया capital नजर नहीं आ रहा है जैसे यह अपने इश्यों के दिए प्रेफरेंश ता आपका capital इतने से बड़ा था लेकिन यहाँ पर तो क्योंटि रिजर्वे को यूटिलाइज कर लो टों या एकदम सही बात कहें यहां पर का रिप्लिस्मेंन कापिटल फिलहाल अभी नहीं हो रहा फिलहाल अभी नहीं हो लेकिन आप सबको पताएंगा यी रिविशन लेक्चे आप देख रहें आप को मैंने पताऊंगी कि में भी पढ़े उसका accounting में कि bonus bonus and right issue chapter में कि CRR account एक ही जगा utilize होता है that is for the purpose of bonus shares अब मैंने का कि bonus shares के लिए वो utilize करा जाएगा तो मैंने का आज ये CRR account कोई capital में convert नहीं हुआ capital नहीं हुआ तो आज capital का repracement capital नहीं है लेकिन आगे चलके जब मैं bonus shares issue करूँगा so I will pass entry CRR account debit ये CRR account के utilize करूँगा to equity share capital account तो आज capital नहीं बढ़ा है जब मैंने यहाँ पर buyback किया लेकिन मैंने एक account create कर रहा है उस account का नामे CRR जो कि future में जाके CRR utilize होंगा only for the purpose of bonus share तो जब मेरा equity share capital बढ़ जाएगा तो जब मेरा increase in capital होंगा तो यहाँ पर decrease in capital ये अभी हो रहा है लेकिन increase in capital future में होंगा ही होंगा क्योंगा क्योंकि CRR सिब एक ही जगे उसा हो सकता है for the purpose of bonus share तो आज मेरा decrease in capital हुआ आगे चलके increase in capital ज़रूर होंगा तो यहाँ पर भी capital का replacement capital हो रहा है जब out of profit है लेकिन फिलहाल नहीं हो रहा फ्यूचर में होंगा फिलहाल आपने एक account create करें उस account का नाम है CRR account तो जब आप buyback कर सकते हैं that may be out of profit and that may be out of fresh issue of share so out of profit हो सकता है और out of fresh issue of shares हो सकता है so examination में हम कैसा मानें किस से है तर तो आप question में जब आपको बोला out of shares जितना बोला उतना ही out of shares आपको मानना है sometime it may be combination of both out of profit and out of fresh issue of shares तो आपने दिखना कि out of shares किता है उतना out of shares हो और आप बच्चावा सारा का सारा out of profit हो आप याद रखना है जब भी general entries पास करेंगे अभी entries में में डिस्क्रस करूंगा जब आप लोगो कोश्चन भी solve करेंगे आप चीज़ इस चीज़ को ख्याल रखना कि जब भी आप entry पास करें बस आपने देखना है capital का replacement capital हो रहा है कि तो जितने से हो रहा है हो रहा है बच्चावा अगर नहीं हो रहा है तो यह इसका logic हुआ कि इटमें भी out of profit इटमें भी आउट और फ्रेश शेर सियार सिव आउट और प्रॉफिट के case में create करते हैं अब अब इसकी general entries पे आते हैं जैसे कि मैंने आपका भी explain कि दो जगा से अपने उसके redeem कर सकते हैं एक आउट अफ प्रॉफिट और एक आउट आउट और फ्रेश शिओ शियर तो पहरे तो मेने entry पास किए equity share buyback account debited to bank account के entry पास बच्चो इक्वीटी share buyback account debited to bank account तो shares मेरे पास हैं मेरे पास से पैसा गया अब मैंने जो यह shares market से खरीद है इसको cancel करना है तो मेरे जो share capital इसको cancel करूँगा तो decrease in capital debit so equity share capital account debit और जो मैंने यहां पर इसको debit किया था इसे मैं क्या कर दूँगा यहां पर credit कर दूँगा तो equity share buyback जो मैंने यहां पर debit किया था equity share buyback इसको मैंने यहां पर cancel कर दे तो पहले खरीदा और cancel करा तो ultimately entry क्या पास हुए equity share capital account debit to bank account अब अगर आपने वो share buyback market से जो कर रहे हैं वो आपने premium पे खरीदे तो आप यहां पर entry पास करेंगी यह तो second वाली entry फिर हो जाएंगी equity share capital account debit premium on buyback account जो भी premium आप दो रहे हैं वक्त उसको debit करें हूँ expense income रहती security premium और equity share buyback को आप यहां पर क्या कर दोगे credit तो वह आपका ही cancel हो जाएगा पहले entry में आपने यहां पर debit करें यहां पर क्रेट तो आपने पहले खरीदे और उसको फिर cancel करें लेकिन यह कहां से हो रहे है आउट of profit तो अपने को CRR में transfer करना पड़ेगा तो जब आप अच्छा पहले CRR में आतो transfer करें पर लेकिन जो अगर आपने यहां पर premium पर buyback करें प्रीम पर अगर buyback करें यहां पर premium पर buyback करें तो premium और buyback को write-off करेंगे that can be write-off against general deserve profit and loss account it can be even write-off against security premium अगर आप section 52 of companies अग्डेकर महां पर उसने आपको बता है utilization of security प्रेम अपर बाएग भी थीक्स के देबिट करे और आपने उसको फिर राइट ऑफ करें तो अगर वह आपका आपका अपका प्रॉफिट करना पड़ेगा तो CRM transfer अभी entry सिखा है आपको general reserve account debit or PNL account debit security premium account debit to capital redemption reserve account अब ध्यान से सुनना security premium account जब ही utilize करना जब question में specifically अगर I specifically बोला यह आपके पास यह दूसरे reserve available नहीं जब ही करना है इंस्ट्ट generally नहीं करती है जब भी एक ही जगा उन्होंने कोई suggested में करी जब इसके balance अपने पास available नहीं थे otherwise जब भी आप इसमें कोई restriction नहीं बाइब बैक के वक्त यहां पर premium on buyback को write-off कर सकते हो लेकिन जब आप CRR में जब आगे चलके हम लोग इसको CRR के bonus shares issue करेंगी जब CRR यूटिलाइज होंगा और CRR किसमें convert हो जाएगा equity share capital जब increase in capital हो जाएगा तो उस वक्त सिर्क capital का replacement capital हमारा पहुत जाएगा ओके अब अपना आते आगे out of fresh issue of share अब आप मार्केट में नए share issue कर रहें तो आपने entry पास करें इश्यों की पहले bank account debit to share capital account अगर पार पे कर प्रीमियम पर मार्केट में share issue करें तो bank account debit to equity share capital to security premium account अब आपने buyback किए तो equity share buyback account debit to buyback equity share buyback account debit to bank account ठीक है अब भी क्या हुआ कि इस shares को जो आपने market से खरीदे उसका आप कर रहें cancel तो आपने पहले इसको credit debit करें आप उसको क्या करेंगे आप यहां पर अब उसका credit कर दोगे तो equity share capital आपका decrease in capital debit तो equity share capital account debit to equity share buyback तो आपने आप प्रीमियम पर करते हैं अब इस प्रीमियम वाला पार्ट आएगा अब इस premium को अपने को buyback तो premium on buyback को अपने यहां पर क्या किये थे बच्चों debit किये और premium on buyback अपने यहां पर क्रेडिट करें तो वह गया अपना इमीजेटली नहीं होता है तो आपन क्या करते हैं CRR में transfer करते हैं आगे चलके capital में convert होगा इतना तो सिंपल है और combination भी हो सकते हैं अपने देखेंगा आगे combination हो तो आपने देखना कि capital का replacement capital कितने सो रहा out of fresh issue of shit बचावा पूरा कापर out of profit that should be transfer to CRR account face value तो वहां तो आप ओके अबना मैं इसके questions पर आता हूं मगर एक और चीज़ मैं आपसे कह दूँ एक शेर से differential rights है पहले buyback के questions कर लेते फिर शेर से differential rights पर अपन जाते ठीक है एक और चीज़ एकना calculation आता है कि इसकी कोई conditions होती है कि जब आप buyback करते हैं वह त्रीनों condition fulfill होना चाहिए तो वह conditions क्य आता है कि number of shares आपे कितने रहना चाहिए ना कितने आप maximum कर सकते हो फिर अमाउंट से related के buyback करते हो कितना amount you can utilize तो वह एक टीन condition तो उसके बारे में आपन बात करेंगे डोंट परी अभी मैं question solve कर गो तो उसमें से question पहेंगा बहाँ पर explain करूँगा तो यह हमारा discussion of buyback से related अब के बात फिर शेयर स्वी दिफरेंशन राइट पर पन आएंगे okay so अब आप यहां पर आज जाएंगे question number one पर come to question number one देखा आप क्या कहला है question number one आप से M limited furnish the following balance sheet as a 31st March 2021 तो 31st March he balance sheet दिया आपको अब माप पर शने दिया आपको share a capital then equity share equity liability shareholders fund share capital uh 5000 rupees in 1000 okay reserve and surplus no to 6310 non current liability long term borrowing 400 current liability trade payable 40 then assets non current asset property plant and equipment 2750 non current investment 5000 current asset inventory is 1000 trade receivable 2000 cash and cash equivalent 1000 now notes to account share capital authorized issued and subscribe capital three lakh equity share of rupees 10 ish fully paid up 3000 20,000 9% preference share of rupees 100 ish 2000 फिरी आपकी note one की total 5000 फिरी आपकी नोट वन की total 5000 फिरी रिजर्वन सर्पर सिया पर से दियावा आपका capital reserve 10 revenue reserve 4000 security premium 500 then profit and loss account 1800 इसके बाद है आपका long term borrowing that is 10% debenture 400 फ्योट ही प्यूट है THE प्यूट एक्विंट और पिस प्यूट अप्यूटे प्यूटे प्यूटे प्यूटटी प्यूटे प्यूटे चीशिए प्यूटे प्यूटे का लिझूटे this एक्विटी कैपिटल एट रुपी सुफ्टीन पर शेर फॉर इस पर पर इट सोल इस इन्वेस्मेंट ऑफ रुपीस 30 लाइक फॉर रुपीस 25 लाइक यूर रेक्वाइड तो पास नहसे सरी जरा ले अभ्यान सब आप मेरी बास सुनेगे देखो 20% शेर से अपने एक्विटी कैसा में होरा है कि नहीं होरा कूण करना पड़ आपने यहाँ पर पढ़े, इसको, यह सारी चीज़ पढ़े, पूरे question में, उसने यह नी कर रहा है, question में नहीं बोला, उसने क्या question में अपने कूछ यह बोला कि कुछ shares उसने बेचा, answer is no, to share उसने बेचा ऐसा कहीं पर भी नहीं बोला question में, तो यह out of fresh issue of shares नहीं है, out of fresh issue of shares हमको जब ही मानना रहेंगा, जब question में उसने हमको specifically बोला, question में उसने अपने को specifically बोला कि इतने shares market में issue है, then only we will say out of fresh issue of shares, otherwise नहीं, तो question में बोला कि कुछ shares market में issue करा नहीं, ऐसा कुछ भी बोला, नहीं, तो जब उसने question में बोला नहीं है, आपको कि out of fresh issue of shares है, तो हम इसको out of profit ही मानेगे, और एक चीज़ अपने दिमाग में बेठा लो, आउट of profit, यहां पर इस question में, जब आइब करते हो, तो restriction fund से related नहीं है, बहुत लोग इसको गलत interpret करते के, fresh issue of shares के जो पैसा है, वो यूटिलाइस को रहे, आउट of profit में आया, तो company के पास जो cash रखी वी है, तो उससी को यूटिलाइस को रहे, नहीं, restriction fund कहां से दिर उससे related न होना चाहिए, अब जैसे this question में, वो इसने बोला कि investment को बेचा, जो कि 30,00,000 का था, 25,00,000 रुपे में उसने बेचा, अब 30,00,000 के investment को 25,00,000 में उसने बेचा, तो ये तो investment बेच के fund लाँ रहा है, तो क्या कोई restriction है, कि fund कहां से रहा है, restriction नहीं है, कोई restriction funds से related नहीं है, fund कहीं नहीं है तो जब फ्रेश इश्यों प्राफिट है तो जब प्रेश इश्यों आपड़ेगा तो जो भी जो भी आप इक्विडी शेर बाइबेक करें उसकी जो भी फेस्ट वाली होगी उतने amount अपने को free reserve से उठाके CRR account में लेके जाना रहेगा simple से चीज़ है, okay, तो इस चीज़ को अपने को ख्याल रखता है, तो पहले अपन यहाँ पर आते investment उसने बेचा, जो कि 30 लाग के वो कहता है कि उसने 25 लाग में बेचा, तो यहाँ पर रुपीज इन थाउजन एक ख्याल रखना, तो फुश्य में रुपीज इन थाउजन दिया है, यहाँ नीचे लेक्स लिखावा है, लेकिन आंसर में इसे रुपीज इन थाउजन में बेचा है, तो पांच का नुकसान हो अपने को, तो प्रोफित and loss account debit 500, you can say loss on sale of investment 500, and the balance of loss on sale of investment will go to PN लेकोन, so then you will pass entry profit and loss account debit to loss on sale of investment, okay, so to investment account आपके पास से investment काया, आपने sale of investment के entry पास किया, अब आपने buyback entry पास करेंगे, आप 20% buyback करेंगे, तो equity share capital है कितने अपने पास, तीन हजार है, तीन हजार है, तीन हजार का 20% कितना होता है, 600, तो देखो यहाँ पे, equity share capital account debit, तीन हजार total capital है, उसका 20% buyback कर रहे हैं, तो यहाँ आए 600, प्रीमियम और buyback, अब प्रीमियम और buyback में आप देखो, तो वो कितना हो रहे हैं, कि 10 रुपे का, 15 रुपे में कर रह हैं, तो number of shares, buyback कितने कर रहे है, buyback जो आपके कर रहे है, total number of shares, question मुसमें दिया है, यहाँ पे, 3,00, तो 3,00, share से, 3,00, share से, और उसमें 5, उसका आप वो जो buyback आपको 3,00, share से, 20% वो buyback कर रहे हैं, just one, 3,00, share से, 20% वो buyback कर रहे हैं, तो वो आया आपका 3,00, का 20%, 60,000 share, 5 रुपे premium है, तो वो आगया, आपका 3,00, रुपे, ठीक है, मगर rupees in 1000, 300 आपका आएगा, तो यहाँ पर आपका यहाँ आगया, premium on buyback कितने 300, 300 कैसे है, आपको समझा न, 3,00, share से, जो वो buyback कर रहे हैं, तो उसका 20%, 60,000 share से, 5 रुपे, एक पे, एक पे, 60,000 multiply by 5, that's 3,00, मगर rupees in 1000 है, ठीक है, तो 300 आपका यहाँ लिखा हो है, तो आपने equity share capital account debit, यह कितना है, आपका 600, then premium on buyback कितना आपका 300 to equity share buyback account, equity share जो आपने buyback करें, अपने को इनको देना है, कितना देना है, 900, अब अब अनको payment देंगे, तो equity share buyback account debit to 900 to bank account, आपने पहले equity share buyback को यहाँ पर credit करें, फिर क्या करें, यह entry जरूरी नहीं है, यह entry आइमिंटी से जरूरी नहीं है, यह third entry भी आप पहले कर सकते हैं, second वाली को बात में कर सकते हैं, वह भी चलता है, कि पहले आपने खरीदे, और फिसको cancel करें, यह आपने पहले liability create करें, और फिर liability आपने equity share buyback की discharge करें, ओके, अब उसके बाद आता है, आपने तो इसको premium पे buyback करें, premium paywall and buyback, कितना है वो बच्चो, 300, उसको write-off करना है, तो आपने यहाँ पे देखें, कि इसको, you can write it off again, security premium also, तो यह आपका 300, आपने कब ध्यान रखना, जब CRM में transfer करते हैं, उस वक्त security premium का आपने आपने पास पर कितना है, 300, ठीके, security premium account, debit to premium on buyback, 300, यह security premium के अलावा, revenue reserve utilize करा सकते हैं, कोई problem नहीं, लेकिन ध्यान रखना, जब CRR के entry pass करते हैं, उस वक्त security premium थोड़ा अवाइट करना, जब और को option नहीं, जब उसको utilize करना, ओके, अब यहाँ पे आपने, आपने कितने buyback कर उसकी face value कि आपनी 600, तो यहाँ पर आप उसको CRR में transfer करोंगे, revenue reserve में अपना 4000, we have enough, revenue reserve account debit to CRR account 600, अब ध्यान से बिच्चे, यहाँ capital का replacement capital हुआ है, क्या, आपने equity share capital को पहले आपने debit करें, कितने से, 600 से, और फिर यहाँ पे आपने, मगर CRR को credit करें, 600 से, तो capital का replacement to capital नहीं हुआ, नही नहीं हुआ फिलाल, क्योंकि आपने out of, क्या करें बच्चो, out of profit करें, out of fresh issue of shares करतें, तो अभी का अभी capital का replacement हो जाता, आपने अभी, अभी उसको नहीं करें, out of share, issue of shares नहीं करें, out of profit करें, तो आपने CRR account में लेके करें, as per companies act, और आगे चलके CRR utilize होंगा, सिर्फ किस के लि देखें, पहले आपने investment बेचें, उसके बाद फिर आपने यहां पे equity share को buyback करें, फिर उसको cancel करें, उसके बाद आपने जो premium on buyback, उसको आपने write-off करें, और जो face value of equity share जो आपने buyback करें, उसको आपने CRR account में transfer करें, revenue reserve से, simple है, बस अपने को question देखना है, और उसको समझना ह क्या out of profit है क्या out of fresh shares है, और accordingly हमको entry pass करना रहेगा, don't worry कि वो जो calculation आता है, उसके बारे में आगे बात करूँगे question पर वो आएंगा, okay, question number two, alpha limited fund is the following summarized balance sheet as a 31st March 2017, equity and liabilities, shareholders fund, याद रखें, रुपीज इन Now, equity share capital, fully paid up share of rupees 10 ish, 2400, reserve and surplus securities premium 350, general reserve 530, capital redemption reserve 400, profit and loss account 340, non-current liabilities 12% debentures 1500, current liability trade papers 1490, other current liabilities 390, asset, non-current asset, fixed asset 4052, current asset, current investment 148, Inventory 1200, trade receivable 520, cash and bank 1480, non-first of April 2017, the company announced its buyback of 25%, 25% of equity share at rupees 15 per share for this purpose, it sold all its investment for rupees 150 lakhs, on 10th of April 2017, the company achieved the target of buyback, abhi isko samaj na achi sa hai, abhi tekhenge, abhi tekhenge bhi next question bhi maayenga, कि अगर वो target achieve कर ली, company ने आपे लिखा हुआ, मगर कभी यह ऐसा बोलता है कि आप calculate करो आप, किस चीज़ को calculate करो, कि क्या यह जो buyback है, वो provision of companies act के दाएरे में है कि ने, इसके दाएरे में है कि ने, ऐसे तीन criteria वो fulfill होना चाहिए, उसके बारे में आपने नेक्स question में discuss करने वाले, तो से जब आपको कहा, जब ही अपने को करना रहेगा, on 13th of April 2017, the company issue 1 fully paid of equity shares of rupees 10 each by way of bonus for every 4 equity shares held by the equity shares by capitalization of capital redemption reserve, अब इस question में क्या होगे है, आपर उसने bonus shares कभी आगे, उन लोग ने bonus shares भी दिये, लेकिन bonus shares कभ दे रहेटा, 30 April, तो date थोड़ी सी ध्यान रखें, post April को buyback हो रहा है, यहां पर उन्हें 10 April को target achieve करते हैं, मतलब उस तारीक को payment कर रहे हैं, share capital को आप cancel कर दे रहे हैं, लेकिन आप लोग ने actual में 30 April को फिर क्या कर रहें, bonus shares लेकिन कुछ shares 25% तो buyback हो गए, एक April को, तो 30 April को तो हैं नहीं, तो उस पर bonus shares अपन नहीं देंगा, वो कहता है, you are required to pass necessary general entries and prepare the balance sheet of alpha limited after bonus issue, और वो कहता है, कि आप balance, आपको general entries pass करना साथ, कि आप balance sheet भी बनाना है, तो फिछले question में balance sheet नहीं, इस question में balance sheet भी है, तो फिरले हम लोग entries pass करना, अच्छा, क्या यह out of fresh issue of shares है क्या out of profit है, क्योंकि कहीं पर भी उसने question में यह नहीं कहा, तो उसने shares issue किया, कई बोला से shares issue किया, और उसने कहा कि shares issue कहा, कहा, shares issue करा, जभी उसको मानेगी कि वो out of fresh issue of shares है, otherwise वो out of profit ही रहेगा, so general entries सबसे पहले investment उन्होंने यहाँ पर, rupees in lakhs, 150 lakhs में investment बेचे, actual में अगर आप देखो तो investment थे कितने के, 148 के, so 148 के investment को 150 में बेचे, तो कितने में जादा में बेचे, 2 lakhs में जादा में बेचे, तो वो profit हो गया, so bank account debit, 150 lakhs, to investment account 148, to profit on sale of investment, 2 lakhs, we know that profit on sale of investment, we transfer to profit and loss account, okay, अब उसके बाद आपने shares buyback करें, कितने करें, 25%, अब 25% अपने को, तो 25%, तो यहाँ पर आपके shares है कितने, share capital अगर देखो 2400, तो 2400 का 25%, 600 होगा, ठीक है, 600, तो आपका 25% share capital कम हो रहा है, so equity share capital account 600, यह कैसे आया, 2400 का 25%, नो premium on buyback, अब उसने 15 रुपए में share buyback करें, 10 रुपए का है कि ने 15 रुपए में कर रहा है, मतलब 5 रुपए premium दे रहा है हूँ, तो यहाँ पर number of shares कितने हैं, number of shares अगर आप यहाँ पर देखोंगे, यह तो आप number of shares यहाँ पर यह तो आप इसको लेड़े, 2400 divided by 10, तो 240 lakh shares है, ठीक है, आप multiply by 25% buyback करें, 60, multiply by 5 premium, that's come 300, तो कैसे किया हैं, मैंने देखोंगे, यह amount 2400 है, रुपीज हर चीज़ लाक्स में, 10 रुपए का एक share, तो number of share होगे कितने, 240, 60, आप 25% buyback कर रहें, तो इसका 25% 60 lakhs, यह amount नहीं है, यह number of shares है, 240, 25% buyback कर रहें, तो आपका 60, 60, अब 60, premium कितना है, पांच रुपए, क्योंकि आप कितने पे buyback करें, 15 रुपए पे buyback करें, share 10 रुपए करें, मतलब 5 रुपए premium, समझाओ, कैसे calculation हुआ, 2004, total है amount, 10 रुपए करें, मतलब 240 lakhs share, 25% buyback करें, 60 lakhs buyback करें, 5 रुपए एक पे premium, तो हुआ है 300 lakhs, ओके, so equity share buyback account, अब आपने equity share buyback यहां पर credit करके liability create करें, अब उसके बाद उसको बन cancel करेंगे, तो equity share buyback account debit to bank account, नौसा आपने दिये, अब जो यह premium on buyback है, इस premium on buyback को अपने को क्या करना रहेगा, write-off करना रहेगा, premium से write-off कर लो, फिर आप general reserve से भी इसको कर सकते, ओके, so यहां पर, security premium account debit to premium on buyback, वो write-off करें, तो premium on buyback क्या होगा, बच्चो, cancel, we know that कि अब हमने जो preferences redeem करें, sorry, preferences करें, जो equity share buyback करें, उसकी जो face value, वो हमको CRL में transfer करना पढ़ेगा, क्योंकि out of fresh issue of share, नहीं out of profit है, out of profit है, CRL में transfer करना, और यही prefer करना, यह general reserve penal account को सके लिए utilize करें, लेकिन कितना transfer करते है, face value, तो आपने यहां पर कितने buyback जो कर इसकी face value कितनी 600, तो यह हो गया आपका 600, आपका 600, अब इसमें दिखेंगे 600, अब आपका general reserve 600 दिखते हैं, अपने यहां पर किसमें, general reserve में 530 तो 530 पूरा utilize कर लेते हैं, और penal का balance अपन 70 utilize कर लेंगे, तो यहां पर वही क्योंने, और इट केन इनी combination, you can say that, यह penal account का 340 utilize करो, बचावा general reserve, that is also correct, ओके, so general reserve account debit 530, penal account debit 70 to CRR, अब आपने CRR account यहां पर create कर लेंगे, अब वो बोलता है कि 30 April को उसने bonus shares issue किया, बगर bonus shares कितने 4 पर 1, अब समझ नहीं, number of shares हमारे पास कितने थे, 240 lakhs, उसमें से आपने buyback कर लिए कितने, 60, 60 buyback कर तो बचे कितना, 180, 4 पर 1, तो 180 divided by 4, तो कितना आ रहा है आपका, 45 lakhs bonus shares आपने issue कर, समझाए, calculation, 240 lakhs shares ते आपने buyback 60 कर रहे तो बचा कितना, 180, 180 अपन buy, जो अपन bonus shares देरे, वो buyback के बात देरे, bonus shares कब देरे, अपन buyback के बात देरे, तो buyback एक तारीक हो, आप bonus shares कब देरे, ती सेपरेल को, तो उस तारीक को कितने shares exist करते थे, 180, so 180 divided by 4, 4 पे, तो वो 45 lakhs, आप bonus shares के, we know that, कि हम किसको utilize करते, CRR account को, so CRR account debit, देखो, यह CRR आपका 600 है, तो CRR में balance अपना यहाँ पे 600 है, और पहले भी CRR है, यह 400 भी पहले से रखा हो है, तो आज ही नहीं तो को ले CRR share capital में convert होने वाला है, so यहाँ पे, capital redemption reserve account debit 450, यह bonus की entry है, तो CRR कम करेंगे, और bonus to shareholder liability create करेंगे, आपने, फिर liability आपने entry पास करें, capital redemption account debit to bonus shares, और you can say bonus to shareholder, और अभी liability को discharge करेंगे, so bonus to shareholder account debit to equity share capital, आपने bonus shares दिये, यह account cancel भी हो गया, bonus to shareholder यह account cancel भी हो गया, जैसे यहाँ पे premium on buyback cancel हो गया था, okay, जैसे यहाँ पे equity share buyback cancel हो गया था, okay, now, अब जो आपको profit जो आपको हुआ, investment की बेशने पे 2,00,000, that will transfer to P&L account, we know that, कि P&L credit में अपने income लेखते, profit वहाँ transfer करते, so profit on sale of investment account debit to profit and loss account, profit on sale भी close होगे, पहले अपने वहाँ credit के तब इसको क्या कि debit, अब यह वड़ी simple simple entries थी, अब ख्याल रखने कि balance sheet आपको जब उसने पूछा, तो हमेशा यह आपने बहुत पढ़े होंगे, internal reconstruction chapter में भी पढ़ देखेंगे, आगे भी आप देखोंगे, कि entry जब आप जब कोई balance sheet बनाते होते हैं, एक existing balance sheet, amalgamation में देखोंगे balance sheet बनाने का, आपको existing balance sheet दिए, उसकी figures को consider करो, और जो यहाँ पे आपको, मैंने entries pass किया हूँ, उसका effect लेना रहेगा, और जो भी effect आता, उसको अपने को balance sheet पे लिखना रहेगा, अब दूसरी important चीज, अब important गए, यह बड़ी basic छीज है, जो आपको पता ही, कि वह asset के debit balance होते, debit debit plus होता है, liability के और capital के credit balance होते, credit credit plus होता है, जैसे asset के debit balance है, debit के तो plus करेंगे, credit के तो minus होँगा, liability और capital के credit balance होते, credit के तो plus करेंगे, debit के तो minus, इस चीज़ को ख्याल रखना और वो add or less calculator में करना और हमको balance sheet नो लिखना रहेगा अब जैसे यहाँ पर देखिए आप पहली फिगर से पर शुरू करते हैं equity share capital कितना आपका 2400 अब entries में आओ यहाँ पर आपने equity share capital को यहाँ पर equity share capital को पहली entry में कुछ नहीं है दूसरी entry में भी equity share capital को आपने क्या की बिटा है यहाँ पर आपने equity share capital को यहाँ पर debit करें तो 2400 Kelsey में type करो अब debit करें तो उसका credit balance होता आपने debit के तो minus करना पड़ेगा minus 600 तो आ रहा है 1800 फिर आपने यहाँ पर equity share capital फिर credit करें प्लस 450 credit करें इसलिए plus किया में तो कितना आ रहा है वह थो थूथाओदन टू फिफ्टी अभी देखो थूथाओदन टू फिफ्टी लेकिन नोट्स तो अकॉंट वन में उसको बताया हो वसने है अपी equity share capital आपके 225 लैक्स दत रुपए के 2250 ओके अब second amount पर यहाँ पर अब second amount है आपकी security premium 350 तो security premium पो अपने यहाँ पर debit करें तो 350 minus 300 तो यहाँ गया 50 का balance ठीक है तो 50 आपके security premium तो notes to account to reserve and surplus में आपका security premium में देखो 350 minus 300 यहाँ गया पर 50 उसके बाद यहाँ पर general reserve में 560 आपने यहाँ पर entry में उसको debit करें कितना था 530 आपने entry में debit करें 530 तो जीरो हो गया ओके तो यहाँ पर आपके 0 530 minus 530 आउटर कॉलम पर 0 ओके उसके बाद यहाँ पर capital redemption reserve कितना आपका 400 फिर आपने capital redemption reserve यहाँ पर credit भी करें थे 600 से तो 400 प्लस 600 कितना हो गया 1000 फिर आपने यहाँ पर debit करें थे 450 से 1000 माइनस 450 यह कितना हों कि 550 का balance capital redemption reserve में देखे 400 था और फिर आपने 530 से वह किये थे और transfer due to buyback of from PNL यह क्या है let's utilize for 70 यह कैसा है just one minute 400 फिर आपने एक second एक second फिर आपने एक second एक second आपके पास पहले से CRR में था 400 फिर आपने यहाँ पर उसको credit करें 600 400 और 600 कितना हो गया 1000 और फिर आपने यहाँ पर debit करें 450 से 400 प्लस 600 माइनस 450 ते आउटर कॉलं 550 शुट कम ना यहाँ कि तरफ 550 आ रहा है यह कहां से आगे transfer due to buy अच्छा अच्छा एक second आपने CRR में कुछ अलग अलग जगह से इसको transfer करें ठीक है आपने CRR में आपने ठीक है यह मतलब वो यह बता रहे है 530 आपने General इसे 70 पीनल तोटल 600 ठीक है यह दोनों ठीक है यह आपका 400 यह तोटल यह दोनों की 600 ठीक है और यह माइनस आपने जो फिर उसको यूटिलाइस करें बोनस यह दो आउटर कॉलम पर आगे आपका कितना 550 और कुछ है रिजर्वें सर्प्लस से स्पीनल 340 फिर आपने यहां पर आपने 340 प्रॉफिट को transfer करें 340 प्लस 2 342 और आपने यूटिलाइस करें उसको कितना 70 342 माइनस 342 माइनस 70 तो यहार आपका 272 या उटर कॉलम पर आपने टोटल यह सब के आप रिजर्वें सर्प्लस की टोटल करेंगे 872 आपने लिखेंगे बारेंशेट में 872 ओके अब उसके बाद वागे कहता है अपने से डिबेंचेस कितने आपके 12% डिबेंचे 1500 उसमें कोई उसके बाद ट्रेट पेवल में कोई चेंज नी 1490 करन्ट लाइबरिटी भी 390 में कोई चेंज नी 1490 और 390 टोटल फिग्स एसे टमें भी कुछ चेंज नहीं है फिग्स एसे एसे फिट इस है 4052 और 158 इंवेस्मेंट इंवेंटरी बारावा इसा ही है 4052 यह इंवेस्मेंट खत्म हो गया इंवेंटरी चेंज डाइंज नी 520 अब यह बांक की फिगर में चेंज आए तो ट्रेड रिसीवेवल ना से बीटा-बांक की फिगर कैसे कैसी में टाइप करो 1480 1480 फिर यहां पर पैसा आया 150 फ्लस 150 फिर यहां पर पैसा गया 900-900 पिर यहां पर बस 730 आ रहा है यह 730 ओके तो यह बस ख्याल रखना बढ़ाँ सिंपल रहता है जब आप बैलेंस शीट बनाते है बेसिक रूर के ऐसेट के डेबिट बैलेंस होते डेबिट डेबिट प्लस डेबिट क्रेडिट माइनस लाइबिलिटी और क्रेडिट क्रेड यह होता ने कंप्ली जाक कर तीन पॉइंट वह बात करें यह भी पॉलेंगी इस सम्मराइब बैलेंस शीट पर लिमिटेट अस्वां 31st मार्च 2018 शेर कापिल एक्विटी शेर और पी स्टैनिश फुली पेड 17 लाग रिजर्वेंस अर्पस 25 डिजर्वेंस अर्पस 25 डिजर् करेंड मैचुरिटी ऑफ लॉंग टर्म बॉरें 15 लाग 50 तॉजर्वेंस टेंजीबल ऐसे 58 लाग 50 तॉजर्वेंस अब देखो से करेंट एसेट दिया है उसने तो उसने मां पर भाइफर गेट नहीं किया किसमें इन्वेंटरी किती यह बैंक किती तो सब वो करेंट एसेट छीएज़ तरिफ्स नहीं करना चाहते हैं दस रुपै का एक है अधस रुपै की टीस रुपै में करना चाहते हैं वाइबक और शेर इस फुल्टी ऑळनाईज वाइस आर्टिकल इन नेसेसरे ब्सव रिजयाशन है विन पास्ट बांट वाई अधर कमपनी तो अवर्द क्या इसमें पूछ लिया वाद अब अपने को बताना पड़ेंगा कि क्या यह बाइबैक जो हो रहा है कम्पनी दाइरे में है क्या सब को यह देखना पड़ेंगा कि जो हम लोग बाइबैक कर रहें के कंपनी देख के प्रोविजन के हिसाब से तो कैल्कुलेशन अपने के अब डिसकस करना पड़ेगा और फिर देखते के 35,000 वो सही है कि नहीं अब ध्यान से बाप मेरी बात सुदेगे तो तीन क्राइटेरिया तीनों क्राइटेरिय को एक-एक करके मैं आप से अभी डिसकस करूँए ध्यान से बाप मेरी बात सुनेगी बात पहला अब ध्यान से पहला पहली वाली टेस्ट को अपन के हम लोग कहते है क्या रिसोर्स टेस्ट अब यह क्या कहते है अपने से यह कहते है कि मैक्जिमम पर्मिटेट लिमिटिस 25 परसेंट ऑफ एक्वीटी पेड़ अप कापिटल और फ्रीजप वो कहता है कि मैक्जिमम जो आप कहा कर सकते हैं वो है पचीज किसका एक्वीटी पेड़ अप कापिटल और फ्रीजप लेकिन ख्याल रख न इस चैप्टर में जब भी मैं आपको फ्री रिजप कहता हूं तो फ्रीजप जब भी मैं आपसे कहता हूं तो फ्री reserves का मतलब में क्या होता है कोशन में देखता हूं मैं तो यहां पर इक्विटी पेड़ अब क्यापिटल सतरा लाक रुपए और फ्री रिजर्व होगे आपका रेवेन्यू रिजर्व आपके इंक्लूडिंग सेक्विलिटी प्रीमियम और प्रॉफिट एंड लॉस अकॉंट अब इंफ्रेस्ट्रुक् यह पेड़ अब क्यापिटल सेवेंटीन लाक ठीक है उसके बाद यह 23,50,000 प्लस 2,50,000 प्लस 2,50,000 प्लस 2,50,000 प्लस 2,50,000 प्लस 2,00,000 तो यह होगे आपका फ्री रिजर्व इंक्लूडिंग सेक्विलिटी प्रीमियर तो यह टोटल होगे आपका अमांट दोनों का 25 परसेंट कर सकते हो तो 45,00,000 का 25 परसेंट वो रहा है आपका कितना 11,25,000 11,25,000 तो 11,25,000 maximum इतना अमांट हम लोग यूटिलाइज कर सकते हैं किसके लिए बच्छो बाइबेक के लिए अब जल्दी जल्दी बताओ कि 25 प्रतीशत जो आ रहा है 45,00,000 का 11,25,000 उतना अमांट हम लोग बाइबेक के लिए यूटिलाइज कर सकते हैं लेकिन अब मैं आपसे कहता हूँ कि चले common platform पर लाते हैं कि कितने shares हम उससे कर सकते हैं तो मैंने कहां कि 11,25,000 रुपे में यूटिलाइज कर सकता हो बाइबेक के साब से maximum पहले criteria के साब से एक बाइबेक करने पर मैं क यूटिलाइज कर रहें 30 रुपे यहां पर देखेगे एक 11,25,000 और एक शेर के बाइबेक के साब से 30 रुपे कर रहें 30 रुपे तो टोटल अमॉंट अब 11,25 रुटिलाइज कर सकते हैं और एक शेर के प्रती आपको खर्चा आ रहा है 30 रुपे तो आप number of shares को डिवाइट क आपके आ जाते 37,500 इसका मतलब बच्चो मैं पहली condition के हिसाब से 37,500 shares को बाइबेक कर सकता हूं मैं कितने करना चाहता हूं हमने question पड़े तो मैं कितने करना चाहता हूं 35,000 अरे वाँ यह 35,000 share 37,500 share से कम है मैंने कहा यह 35,000 share यह 37,500 share से कम है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है लेकिन एक ही condition नहीं ऐसी तीन criteria वो हमको देखना है तो पहले में तो कोई दिक्कत नहीं बेटा दूसरे में आते हैं वो है आपकी share outstanding test what is this share outstanding test का मतलब क्या होता है बच्चो मैंने कहा कि share outstanding test का मतलब होता है यहाँ पर वो कहता है आपका company that कि number of shares outstanding पहले कितने पीटर number of shares outstanding आप देखोंगे कि यह amount is 17,10,10 रुपे का एक मतलब 1,60,000 तो number of shares outstanding एक लाग सतर अजार तो company that कहता है कि आप 25% जो share outstanding उसका 25% ही buyback कर सकते हूँ तो मैंने कहा 1,70,000 का 25% होता है कितना हो रहा है 42,500 तो इस condition के इसाब से हम लोग 42,500 कितना कर सकते 42,500 shares buyback कर सकते अरे वा हम लोग इसके इसके इसाब से 37,500 maximum इसके इसके इसाब से कितना है 42,500 अभी तीनों के इसाब से देखते फिर मैं connect करता तीनों points को तो पहली condition 25% of equity paid up capital plus free reserve including security premium दूसरी condition 25% outstanding capital ओके अब आते वान 30,000 वो कहते कि depth equity ratio after buyback ये after buyback depth cannot in excess or twice the equity paid up capital and free reserve ध्यान से बेरी बाद सुनना वेटा अब वो कहता है कि buyback के बाद ये थोड़ा इंटरस्टिंग है बच्चे confused भी हो तो ध्यान से बेरी बाद सुनना buyback के बाद जो आपका depth है that should not be more than twice of equity paid up capital and free reserve मतलब वो कहता है buyback करे बाद जो भी आपका equity paid up capital free reserve उसके double से ज्यादा सबोर अगर equity paid up capital एक है तो आपका depth दो से ज्यादा नियुना चाहिए अगर equity paid up capital free after buyback सबोर 50 है तो डेप सो से ज्यादा नियुना चाहिए तो अब यह समझते पहले कि depth का मतलब क्या सारी चीज़ इंक्लूदिंग current liability अब यहां पर देखें डेप में मैं जाता हूं सबसे पहले आपका debenture से 22,50,000 फिर 22,50,000 ठीक है अगर और उसके बाद फिर unsecured loan 8,50,000 current maturity of long term borrowing 15,50,000 तो 8,50,000 फिर इंक्लूदिंग current liability इंक्लूदिंग current liability ठीक है अब ध्यान से बिला तो यह आगे आपका debt वारे 46,50,000 अब ध्यान से मेरी बास समझता इंस्यूटिट अपने suggestion में कैसे करती वह मैं पहले बता हूं लेकिन एक और तरीका जिससे answer निकलता थर्ड वारा जो criteria सो देहान से समझता मैंने का कि 46,50,000 मेरा debt है अब buyback के बाद debt है एधिटी रहेंगा equity paid up capital जो है आपका वो change हो जाएगा buyback के बाद वो कम हो मगर मेरा जो भी equity paid up capital free this 46,50,000 का 50% में लेता हूं वादे 23,50,000 मेरा equity paid up capital प्लस free reserve जो है बेटा वो 23,50,000 से कम नहीं होना चीए आप बोले सर समझा नहीं आपने क्या आक है मैंने कहा यहाँ पे कि आपका debt कितना है 46,50,000 डेप्ट कितना है बच्चो 46,50,000 सो आपका debt है 46,50,000 तो 46,50,000 अपना debt है और उसका 50% में लूँ तो वह आता है तेवीज़ाग पच्चीस जार नहीं तो इसका मतलब मेरा जो equity और free reserve buyback के बाद रहेंगा वो तेवीज़ाग पच्चीस जार कम से कम होना उससे नीचे नहीं गिरना चाहिए अब उनकसर ऐसा क्यों कहरें कि आपने debt का 50% ले लिए और आप कहरें कि equity और freezer buyback के बाद वो तेवीज़ाग पच्चीस जार होना चाहिए ऐसा क्यों क्यों क्योंकि अगर यह तेवीज़ाग पच्चीस जार से कम अगर होता है फर एक्जामपल यह तेवीज़ाग पच्चीस जार से कम नहीं होना चीए अपना तो इसलिए यहाँ पे minimum paid up capital free reserve to be maintained after buyback 50% of debt that's come 23,25,000 अब अपना आज की ताप आज आज आप बोलते हैं कि buyback के बाद मेरा equity और free reserve 23,25,000 से नीचे नहीं जाने चाहिए minimum इता रहने चाहिए नीचे चले गया तो क्या मैंने आपको बता है करके देखो 23,25,000 को अपन 23,000,000 का फिर डबल करो 46,000,000 होता न तो फिर तो 46,000,000 से जाधा है आपका debt debt ते आपको 46,50,000 तो violation हो जाएगा इसलिए उससे कम होना नहीं च प्रिजर्व इंक्रूडिंग सेक्यूरिटी प्रिमिंग हो तो तो यह 45,000,000 तो मैं कहता हूँ कि अभी मेरा equity मेरा कितना है बच्चो एक्वीटी अभी कितना है आपका 45,000,000 और फ्रिजर्व अपन उपर calculate करे 45,000,000 यह 45,000,000 से एक तरीका इसका है 45,000,000 से यह गिर के 23,25, पर maximum आ सकता है उससे नीचे नहीं किरना चाहिए यह existing paid up capital of reserve है और यह after buyback आपका इससे नीचे नहीं आना चाहिए 23,25,000 से नीचे नहीं आना चाहिए क्यों अगर आ गया for example 30,000,000 तो 30,000,000 तो 30,000,000 आ गया तो इसका double करो तो 46,000,000 लेकिर आपका depth 46,000,000 से जाधा होगा तो violation हो जाए वो नहीं होना चाहिए इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि depth का पहले 50% गिए और existing आप में देखे 45,000,000 है और उससे गिर के 23,25,000 पर आ सकता है इससे नीचे नहीं अब दिक्कत है थोड़ा था calculation को समझना फिर मैं आसान करके भी calculation बताऊं मैंने कहां कि मेरे पास existing कितना है पिटे 45,000,000 मेरे पास existing equity paid up capital of reserve कितना है 45,000,000 मैं कहतना हूँ कि मुझे कुछ यह x जो नहीं यह कुस में आ रहे सपोज x CRR में भी आपने को transfer करना है वो x है तो यह x amount है transfer to CRR और CRR एक free reserve नहीं है not a free reserve तो मैंने कहां कि मेरे पास 45,000,000 equity paid up capital of reserve अभी है कितना है बच्चों ध्यान से 45,000,000 तो 45,000,000 मेरे पास equity paid up capital of reserve मेरे पास 45,000,000 अब मैं कहता है उसमें से अब मैं buyback करूँ तो कुस CRR में जाएगा तब वो CRR है x और में को maintained करना है 23,25,000 इससे नीचे मैं नहीं जा सकते अगर इससे नीचे गए तो वो violation हो जाएगा क्योंकि इसका फिर डबल करोंगे आप तो फिर वो 46,000,000 से कम होगा मतलब 46,000,000 आपका जो depth है उस double से जाएगा सब उस 23,000,000 होता है तो उसका double करो तो 46,000,000 होता है तो depth अपना 46,000,000 है इसका मतलब मेरे equity paid up capital अभी इतना है इसमें से कुछ में CRR में ले जाओं और इतना मेरे को maintained का तो मेरे पास जो Y है उतना मैं maximum buy back कर सकता हूं अब ध्यान से मेरे बास सुनना इतना मैं maximum buyback कर सकता हूं तो मैंने कहा है यहां पर विटा अगर मैं कहता हूं इसको यहां पर हम कहते कि यह आपकी यह आपने equation यहां पर बनाए ठीक है अब इसको आपर क्या मैं ऐसा कह सकता हो कि 10 divided by 10 divided by और यहां आपने यह त इसको मैं प्रॉपर यह तो मैं लिख देता है इस वाई डिवाइड़ वाई अब ध्यान से समझना क्या क्यों ऐसा लिखा गे अब वाई क्या चीज़ ने वाई का कि आप उतना maximum utilize कर सकते for the purpose of buyback तो आप buyback कितने पर कर रहे है यह है आपकी buyback price यह क्या चीज़ है आपकी buyback price यह buyback price और यह x यह आपकी buyback price और जो आपका यहां पर यह 10 है यह किसको represent कर रहे है 10 आपका यह आपकी face value of share तो मैं कहता हूँ maximum ध्यान से प्लीस को सबच दा वाई क्या रिप् यह आपका 3x इक्वल्स टु वाई यह आपने लिके 3x एक्वल्स टु वाई अब यह अब यह 3x एक्वल्स टु वाई को आप यहां पर पुट करो ताप यहां पर अगर मैं y equals to 3x तो यह वाई एक्वल्स टु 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 टू तो आपका 3x 3x divided by 4x divided by 4 5,43,750 अब आपने क्या करें यह वाई की जगा आपने 3x लेके वो equation बस बना है ठीक है इसका मतलब मेरे बस y आ गया वाई क्या होगे जो में को CRR में transfer करना है और यह क्या होगे आपका यह amount जो आप buyback के लिए use कर सकते हैं तो मेरे पास थे मेरे पास थे 45,00,000 total equity of reserve उसमें से CRR के लिए में utilize करोंगा 5,43,750 यह CRR के लिए मुझे maintain करना है 23,25,000 और बच्चावा buyback के लिए utilize करोंगे 45,005,43,750 माइन 23,25,000 तो यह आपका 16,31,250 तो अब क्या होगे यह आपके पास था 45,00,000 total equity और आपका prism x जो CRR में transfer करेंगे यह आपने calculate कर equation से और 23,25,000 तो बच्चावा आप यह आपका 16,31,250 अब यहाँ पर आपका 16,31,250 आप utilize कर सकते हैं ठीक है सब आपने यहाँ पर देखें के 16,31,250 16,31,250 divided by 16,31,250 divided by 30 rupees का एक तो इस तो इस कंडिशन के यह साब से आप पहले के साब से आप maximum 37,500 दूसरे के साब से 42,500 और तीसरे के साब 54,370 तो तो तीनों में से lowest वाला ले लो तो किसी का violation नहीं होगा तो तीनों में से lowest कितना रहा 37,500 तो यहाँ पर देखों कि 37,500 किसी का violation नहीं हो तो आप 37,500 अगर buyback करना चाहते हो तो पहले का का भी violation यह दूसरे का भी तीसरे का भी क्योंकि सबके लिमिट में मगर आप तो इससे भी कमबा थर्ड आपका आपका जो आफ्टर बाइबक डेप शुड नॉट भी ट्वाइस ऑफ मोर दैनिव एक्विटी पेड़ अप क्यापिटल आड रिसव ओके वैसे ना अपके पस यहां पर बोलते कि आप की पास जो अमौंट है प्रेजेंट जो आपकी 45 लाइक से प्रेजेंट कित्री कि फएल आपको मेंंटेन कितना करना है आपको मेंटेन करना एं 23orc 25 ओट ठीक है तो आपके पस 40 करो that will come 54 375 54 375 54 375 जान इसके इग्णोर करने कि शौट कर तरीका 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 तो क्रॉस चेक करने का तो यहां पर ऐसे करो तो 54 375 बराबर जितना यहां पर यह इक्वेशन इसब सॉल्फ करके बाद जो फिर आपका यह आता है ना इफट से एक स्टेप में आज़ता है अपने इंस्टिट्यूट वो एक्वेशन से कर जिए आपको भी वैस्ता करना रहेगा अब यह होम वक है कि अच्छा इसमें इस पूचा आप यह पूचा थे एंट्री दे सब भी पूचा है तो फिर आप कर रहें तो तो आप 35 विदिन दा लिमिट ओके अब अपन इना फोर्थ कोश्चन पर हमारे आये लेकिन आपको पते कि यहां पर इस च्राक्टर में आप लोगों को दो चीज क किसमें आटीपी में देखी मैंने देखा तो हो सकता है एक हाथ को अटेम में आपको कोश्चन वो दे दे तो कोश्चन भी अपन देख लेंगा बड़ा सिंपल है अब देखो शेर्स पर दिफरेंशल राइट की बात कर तो एक्विटी शेर्स की बात कर रहें और की तोपार में कहता है तो फर इ valve दो अपने शेर्स एठीट और क्लास बी अब क्लास में आत्char Eli क्लास ओं वोल्त यहां पर एक चुलकर ऑफर एक एक शियर लेको कोई दिक्कत निए ग्लास भी बोलता है मेरे को दिक्कत लिए तो दिए जाना है वोट देने हम दूंगो जाधा डिविडेंट देंगे हमल अच्छी बात है वोट मत देना हम अब वोट कॉन सा मैं जाता हूँ और कॉन सा आप वोटेंट व्हाइटो को यहीं वोटेंगा जाने ही ज्याइट नियुकि दूंको लएन हम कपना रहए जीनिंऐ नहीं को घए उनिutर त CiaoStraальное कि ऋर्व धिया नोगत कंद तो मैः हमको क्या लेनबग में निए ना वोट हमको ज्यादा डिविटेंट दो तो आपके एस कंदिया से इश्यू कर सकती हाँ लेकिन डैट शुड भी इक्विटीश है तो याद रखना नोट प्रेफरेंशेस केंनाट भी इश्यू विट इफरेंशल राइट से इश्यू नहीं अनली इक्विटीश है अब इसक इस शुड भी ऑथराइज बाइट आटिकल ऑफ एस इसको ऑथराइज करना चाहिए इस शुड भी ऑथराइज बाइज पासिंगे और अगर कंपनी के लिस्टेड है तो वो शेरोल्डर पोस्टल बैलेट की थूब इसको ऑथराइज कर सकते अब तीसरा दा शेर्स इस शुड नौट एक्सिट सेवेंटी फॉर परस अधर टोटल पोस इशुड पेड़ प्यापिटल मतलब जो आपके यह शेर्स वीडिफरेंश राइट आपने इशु करें तो इस डैट शुड नौट बी मोर दन सेवेंटी फॉर परसें मैक्सिमम कितना होना चाहिए सेव शेर्स दिफरेंश राइट इशू कर सकते कम्मियं नॉट डिफॉल्ट इन फाइंश्यल ओपाइंश्यल स्टेटमेंट जो है उसको फाइल करने में एंसी उको दिफॉल्ट नहीं करें पिसले तीन सालों में लोगोंने लोगों नहीं कर यह ठिरइधी आ सकती क्या कंडिशन है शेर्स भी डिफरेंशल राइड इश्यू करने ही नेक्स दे कम्पनी इस नो सबसेट सबसेस्टिंग डिफॉल्ट इन दा पेमेंट अपने डिफॉल्ट होना नहीं चाहिए रिपेमेंट अफ इस मैच्वर डिपॉस्ट और रिदेंशन और प्रेफरेंशन और डिबेंचर अब आपने प्रॉपर डिविडेंट डिविडेंट करें अपने प्रॉपर करें डिफॉल्ट होना नहीं चाहिए उसके बाद कम्पनी ने डिफॉल्ट नहीं करना चाहिए किसमें डिविडेंट और प्रेफरेंशन और रिपेमेंट अपने टर्म लोन दिये यह स्टेट फा सब चीज़ों किसी में भी आपने डिफॉल्ट नहीं करें बिटा नौ प्रेफरेंश एक चीज़ क्या रखें जो यह थियूरी की पॉइंट ऑफिस हो गया एक कोश्चन जो इस बार-बार-बार-बार आटीपी में देती है अगर एक्जाम में नहीं पूश्चती तो हो सकता है आपके अटेम में आजे और नवेंबर 23 अटेम ओल्ड से लिवस किसाब से आखरी अटेम्ट है तो हो सकता है और ना निव से लिबस में बाइबक है शेर पिर डिफरेंश राइट वाला पॉर्शन ने हटा दी है वो निव से अब देहां से सुनोंगे वी अलोगे एक्विटी शेरोल्ड को वोटिंग राइट से प्रेफरेंश शेरोल्ड को नहीं होते लेकिन कुछ जगाओ पे होते देखो नौर्मली प्रेफरेंश रोल्डर हैब सुपेरियर फाइनिशल राइट बट लेस मेनेजमेंट कंट्रो अगर उनका इफेक्ट राइट उनके राइट्स एफेक्ट कर रहें फॉर एक्जामपल अगर मैं बोलता है कि सपोर्ड कि आपने इंटर्न रिकांसेक्शन पढ़ें अब उसमें बोले कि प्रेफरेंश रोलर को डिविडेंट 10 परसेंट अब उन तो आठ परसेंट ही अगर एसा कुछ होता है कि उनको वोटिंग राइट्स होते हैं लेकिन यह तीन चीज़ ख्या रखना उनके राइट्स एफेक्ट होरे है वोटिंग पावर के एक और चीज़ please note that dividend respect of a class of preferences shall not be paid for a period of two years or more such class of preferences shareholder shall have a right to vote on all the resolution place before the company अगर कोई company ने अपने preferential dividend नहीं दी दो सार इससे जाधा तो फिर उन लोगों को सारे resolution में वोड देने का right हो जाता है अब आप लोगों से हमको क्यों पढ़ा रही है या मैं बता तो क्यों पढ़ा रहा भी question solve करूंगा है को उस पर समझेगा तो can preferential also be issued with differential right answer is no मैं अब भी थोड़ी देर पहते बता है कि equity share with differential right can be issued not preferential so no the preferential cannot be issued with differential right it is only the equity are issued equity share with differential right means share with dissimilar right as to dividend voting or otherwise ठीक है preferential with differential right नहीं होते है only equity share with differential rights होते है अब आप यह voting power के बारे में क्यों बोले सके बारे में एक question अभी मैं बता तो जो इस इस पूप करती है एन और चार लोगे इनका ratio है 30 to 30 to 20 to 20 तो कितना होगे 100 हो रहा है यह संद्रेड होगे यह equity shareholder है ठीक है x y z and k hold preferential in the proportion 40 30 20 10 अब यह preference shareholder क्या नागन का x y z और k 40 30 20 और 10 तो यह यह equity shareholder यह preference shareholder टीकेट अब आगे कहते हैं यह रिक यूर रिक्वार्ट वाइटिफाइड वोटिं राइट अफ शेयर इन केस अब क्या होता है कि यहाँ पर इनके आने के वज़े से वोटिंग राइट में फर्क पढ़िए क्यों यह पहले हंद्रेट परसेंट कौन देए एक्विटी अब प्रेफरेंस भी आगे ना तो मैं कहता हूँ 80 एक्विटी प्लस प्रेफरेंस 40 तो यह गया है एक करके बता है यह 2 3rd है अब 2 3rd कैसे बचा क्योंकि 120 टोटल है О 1 3rd प्रेफरेंस जो वोटिंग राइट क्योंकि 80 था ना अपने जगा कम इसलिए मैं ऐसे बताता हूं तो उसमें आदे देखो यह एक्विटी शेरोल्डर हां ऐसे में आदे यह कितने लोग हैं चार लोग चार लोग है ल, M, N और O तो यह कितना हो गया आपका ल, M, N और O तो यहाँ पर अब यह टू थर्ड तू थर्ड, तू थर्ड, तू थर्ड, तू थर्ड, बहुत ही बुरी राइटिंग में लिखाऊं तू थर्ड, तू थर्ड, और यह टू थर्ड, ज्यान से मेरी बास सन्ना बढ़ा, तो मैंने का टू थर्ड, तू थर्ड, तू थर्ड क्या लिखाऊं, बई तू थर्ड जो 30 30 100 ठीके 20 30 by 100 30 by 100 20 by 100 और यह गे 20 by 100 अब यह आपर प्रेफरेंशेर ओल्डर की बात करो तो वो जो चार प्रेफरेंशेर ओल्डर है चार जो प्रेफरेंशेर ओल्डर कौन है वो इसमें इन लोगों का कितना राइट्स है इनका प्रपोर्शन दिया है यहां पर 40 to 40 to 30 to 20 इसका मतलब यह जो टू-थर्ड एक्विटी था उनको वो इसमें से देंगे ना टू-थर्ड तो उनका जो शोल्डिंग तो उसका टू-थर्ड का उतना प्रपो जो भी शेर ओल्डर है जितने होल्ड करके इसके साब से यहां पर वन थर्ड अपने को लेना रहेगा और डूपह इसके साब रहेगा इसके से आएच ब्रूब यह समक्राइक तो पॉल वन गुटल यह जाएंगा ला घिर हो ठीकर डूकर के से रहेगा रहेगा ड़्ड फार्ड जाएंगा टू जाये तू जा इसले हो तो जाह ब्रूब टन पू दर्रक्त जाएंगा यहalayना यह वन बाई 15 और ये लिख सकते हैं आप इसको यहां पर 6 by 30 6 by 30 फिट विल कम 4 by 30 3 by 30, 4 by 30, 3 by 30 it will come 2 by 30 and it will come 1 by 30 तो इस त्रीक सब ळेकर सकते हैं तो आपने आपने वोटिंग राइती तो वाइंडِंडिंग का केस था अब यह आपको नहीं समझाता है, अगर मैंने आपको नहीं समझाता है यह वाला ॉइट फिर यह वाला वोटिंग की जब राइट से वो लोग यहां पर उस्में उनका में इक्वीटी में वो भी दे रहे तो इस तरी की से काल्कुलेशन होगा यहां पर रिविजेन हमारें इस चैप्टर का खतम होता है और अब इसके बाद रेगुलर से अब जहां से box with DIY you can purchase from bbvirtual.com so take care bye